नमस्कार दोस्तो घरकी खिती चानल में आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि टमाटर के पौधे की केर कैसे करें क्या क्या चीजे हमें करनी है ताकि टमाटर का पौधा अच्छे से ग्रो करें और उसमें बड़ियां से बड़े टमाटर लगें तो चलिए बात करते हैं इस वीडियो में सबसे पहले अगर आपने इसकी पौ़ानी वीडियो नहीं देखी हैं जहां पे हमने टमाटर की बंधाई करी थी तो आई बटन में इसकी लिंक डाल दे रहे हैं हम जाकर आप जरूर देखेगा इस वीडियो में बात करते हैं कि बंधाई के बाद हमको क्या चीज़े ध्यान में रखनी है तो दोस्तो सबसे पहले हमें मिट्टी चढ़ानी है जब भी पौधा बड़ा हो जाए तो हमको इस तरीके से साइड की मिट्टी लेके पौधे के ऊपर चढ़ा देनी है इससे दोस्तो क्या होता है कि जड अच्छे से ग्रो होती है और पौधे की जो रूट्स है वो एर के कॉंटाक्ट में नहीं आती जितना कम पौधे की रूट्स एर के कॉंटाक्ट में आएंगी उतना उसमें root born diseases लगने के chances कम हो जाएंगे आप देख रहे हैं ये जो रेशे होते हैं टामाटर के पौधे में यही उसकी जड बनते हैं तो हम उसको और जड बनाने का promote कर रहे हैं जैसे ही पौधा और बड़ा होगा इसकी और later on stages आएंगी जहां पर हम इसको मिट्टी से इतना भरने वाल है लेकिन अभी हम इसको नहीं भरेंगे जब पौधा थोड़ा सो और बड़ा हो जाएगा तब हम इसकी भराई करेंगे अभी फिलाल क्योंकि ये पंद्रा बैपंद्रा का grow bag है तो इसमें बहुत मिट्टी है दोस्तो 12 इंच तक तो इसमें मिट्टी है इसमें हमने स्कोब दे रखी है 2 इंच की जहां पर पौधा बड़ा होने पर हम उसमें मिट्टी भरेंगे सबसे पहले चीज दोस्तो इस टाइप की जो सकर्ज आती है उसको सक कर लेती है और पौधे के flowers और fruits तक नहीं पहुँचने देती है तो ध्यान रहे दोस्तों कि इस सकर्ज को आप निकाल दीजिए जादा उपर के सकर्ज निकालने की जरूरत नहीं है ग्राउन से एक फिट तक जितने भी आपको सकर्ज दिखते हैं उसको जरूर निकाल इसमें कितनी खराब हो चुकी है इनमें बिमारी लग चुकी है क्यों क्योंकि ये मिट्टी से कॉंटाक्ट में आने के बाद इसमें काफी सारी soil born diseases लग जाती हैं जिससे हमें हमारे पौदे को बचाना है दोस्तों देख सकते हैं इसमें ये leaf minor भी लगा हुआ है इसको control करने वैसे तो organic इलाज जादा नहीं है नीव मॉयल का आप इस्तेमाल कर सकते हैं अगर आप रसाइनी खेती करते हैं तो इसमें एममेक्टिन बेंजोईट काफी आपको help करेगा तो यह हमने यहां से लेके नीचे से यहां तकी कर दी है pruning तो यह हो गया step खतम दोस्तों चलते हैं अगले पॉदे में यह देखिए यह इसमें मिट्टी चलाने का काम हमने कर दिया है इसके बाद जो है जहां भी हमने हमारा पहला गठान लगाई थी यह लगी है एक फिट की इसके नीचे की जितनी भी side branches हैं इसको हमें हटा देना है इस वाली को भी हम नहीं हटाएंगे दो दोस्तों की मिट्टी से पौदे का कॉंटाक्ट हट जाएगा अब हमारी कोई भी leaves आप देख सकते हैं कि मिट्टी में टच नहीं है इस चीज का हमको विशेश ध्यान रखना है कि कोई भी हमारी जो पत्तियां है वो मिट्टी से टच ना हो मिट्टी से टच होने के बाद इ अगर इस तरीके से हम प्रूनिंग नहीं करते हैं तो तो आप भी अपने घर के पौदों में ऐसी प्रूनिंग जरूर करेगे इसको अभी हम छोड़ दे रहे हैं दोस्तों क्योंकि यह अभी मिट्टी से काफी ऊपर है यह देखिए इसमें काफी सारे पत्तिया नीचे टच यह हमने दूसरी हटा दी इस साइट से भी दोस्तों जितनी लग रही हैं उनको भी हटा देंगे ते दोस्तो इसकी भी हो गई pruning इसके भी हम ने अंटा दिया सकर्स अब ये कोई भी इसकी जो leaves है वो मिट्टी से टच नहीं है यानि कि अब मिट्टी से इसमें कोई भी समस्यां नहीं पैदा होगी ये कर दी है हमने इन सब की cutting इसी तरीके से दोस्तो आपको भी अपने घर के टमाटर की कटिंग करनी है तो दोस्तो ये हो चुकी है हमारे पौदो की एक फिट टक की प्रूनिंग आप भी अपने पौदो में इस तरीके से प्रूनिंग करिए काफी अच्छे उसके रिजल्ट्स आपको देखने मिलेंगे इस वीडियो में अभी इतना ही आगे के वीडियो में जैसे ही पौदा बड़ा होता है तो हम आपको और इसकी टिप्स जरूर शेयर करेंगे और इसकी जो वीडियो हैं वो चैनल के आई बटन में डले हुए हैं डिस्रिप्शन में डले हुए हैं आके जरूर देखिएगा और अगर आप इसके अच्छे टमाटर के बीज ओर्डर करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में दिये गए नंबर्स पर आप वाट्सअप कर सकते हैं वहां से आप घर बैठे इसली डिलेवर करवा सकते हैं अपने घर पर घर की खेती काफी सारे अ झाल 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 झाल